चार हफ्ते के अंदर अगर राखी सरेंडर होके बेल नहीं अप्लाई करेगी तो उसको अरेस्ट किया जाए। लेकिन आदिल को मैं ये जवाब दूंगी कि खुशी मनाना बंद करो, राखी अरेस्ट होने की आप चिंता मत करो, वो कोर्ट देखेगी, आप अपने बचाव की चिंता करो।
हेलो गाइस, स्वागत है आपका TellyMasala में। जैसे कि आपको भी पता है, rakhi sawant का जो केस है वो एक बार फिर से सुर्खियों में आ गया है। अ, राखी इंडिया भी आ गई हैं कई महीनों के बाद। तो अब हम उनके एडवोकेट से ही जानेंगे, फाल्गुनी जी से, आखिर क्या नया अपडेट है rakhi sawant के केस में, अ, आदिल के खिलाफ क्या कुछ आगे कार्रवाई होने वाली है। सो फाल्गुनी जी, कैसी हैं आप?
मैं बहुत अच्छी हूँ।
क्या हो रहा है इन दिनों? राखी भी वापस आ गई हैं इंडिया, क्या नया अपडेट आया है केस में?
अ, राखी के बारे में जो अफवाहें फैलाई जा रही थी कि वो एब्सकॉन्डर है, अरेस्ट वारंट है, वो सारी चीज़ें झूठ हैं। राखी कभी एब्सकॉन्डिंग नहीं थी, ना कभी उसके खिलाफ अरेस्ट वारंट था। जब भी पुलिस स्टेशन से उसको कॉल आया था, 41 की नोटिस दी गई थी। 41 की नोटिस देने के बाद राखी ने अपनी अक्टूबर में ही स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर दी थी और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने कहा था कि हमें जब भी ज़रूरत होगी आपकी, हम दोबारा आपको बुलाएंगे। तो जब भी पुलिस स्टेशन से कॉल आएगा या 41 की नोटिस री इशू की जाएगी तो हम, अ, उसके लिए, अ, राखी जाएगी, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगी और जो भी इन्वेस्टिगेशन में कोऑपरेट करना है वो सारी चीज़ें करेगी। लेकिन ये जो अपनी पब्लिसिटी के लिए, अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए, अपने आप को महान दिखाने के लिए जो अफवाहें फैलाई जा रही है वो सरासर गलत है। राखी ना कभी एब्सकॉन्डर थी, ना कभी उसके ऊपर वारंट था, ना कभी ऐसी कोई चीज़ थी। और जो भी है अभी तक जो भी हो रहा था वो लीगली हो रहा था, लीगल प्रोसेस, अ, चल रही थी और कोर्ट के ऑर्डर्स का हम वेट कर रहे थे। बाकी कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि राखी आएगी उसको अरेस्ट कर लेंगे। पुलिस को जब लगेगा, जब इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को लगेगा, तब वो खुद ही अपना फैसला लेंगे। क्या मुंबई पुलिस ने कहा कि हम राखी को अरेस्ट करना चाहते हैं? क्या मुंबई पुलिस ने कहा कि हमने राखी के ऊपर लुकआउट नोटिस निकाली? पुलिस तो कुछ नहीं कह रही है, पुलिस अपना काम करिए। बेवजह के लोग जो फुटेज लेना चाहते हैं, जो पब्लिसिटी लेना चाहते हैं, वो ये सब चीज़ें अफवाहें फैला रहे हैं और राखी को अननेसेसरीली हैरेस कर रहे हैं।
अभी हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट से कुछ नोटिस आया हुआ है, अ, ऐसा दावा किया जा रहा था कि चार हफ्तों के अंदर राखी को कोर्ट में पेश होना पड़ेगा और एल्स उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस बात में कितनी सच्चाई है?
कोर्ट में ऑर्डर में कहीं भी सुप्रीम कोर्ट में नहीं लिखा है कि चार हफ्ते के अंदर अगर राखी, अ, सरेंडर होके बेल नहीं अप्लाई करेगी तो उसको अरेस्ट किया जाए, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है। कोर्ट का ऑर्डर जो है कि चार हफ्ते के अंदर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का कंप्लायंस करना है, उससे कंसर्न्ड कोर्ट यानी कि मैजिस्ट्रेट कोर्ट के आगे जाके अपनी बेल एप्लीकेशन फाइल करनी है।
आप उसको सरेंडर करो। सरेंडर करने का मतलब ही ये होता है कि आप मैजिस्ट्रेट के सामने सरेंडर करो, कहीं पुलिस के सामने सरेंडर करने के लिए नहीं बोला है। कंसर्न कोर्ट के सामने एक प्रोसीजर होती है वो लॉ की, वो कोर्ट ने उसको डायरेक्शन दिए और राखी उसका कंप्लायंस करेगी। राखी ने कभी भी कोर्ट के ऑर्डर्स का या पुलिस की नोटिस का कभी उल्लंघन नहीं किया है, उसने कंप्लायंस किया है। अगर राखी एब्सकॉन्डर होती या गलत होती तो 41 की नोटिस के बाद वो कभी पुलिस स्टेशन नहीं जाती। जब जब उसको बोला गया है, और वो दुबई में अपने काम से थी, भागी नहीं थी।
सो, अब आगे क्या प्रोसेस होने वाला है? आप लोग कोर्ट में कब जाने वाले हो? मैजिस्ट्रेट के सामने कब राखी जाने वाली है?
लीगल प्रोसीडिंग्स जो भी है वो हम अभी प्रोसेस में है, क्योंकि राखी ने दिल्ली के भी कुछ लॉयर्स को इन्वॉल्व किया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में वो देख रहे थे, तो दिल्ली से भी लॉयर्स आने वाले हैं और सारी चीज़ें हो रही है। तो हम लीगली जो भी राखी के लिए करना है, प्रोसीडिंग्स करनी है, जो भी लीगली स्टेप्स लेनी है, वो जब वक्त आएगा सही वक्त पे हम सही समय पे सारा कुछ करेंगे। कोर्ट की कोई भी ऑर्डर्स का या डायरेक्शंस का उल्लंघन किसी भी तरह से नहीं होगा।
राखी क्या आपसे अभी भी राय मशवरा ले रही हैं? बिकॉज़ सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले क्या उन्होंने आपसे कोई राय मशवरा लिया था या फिर वो बिना आपको बताए ही वहाँ पहुँच गई थी? बिकॉज़ एक होता है ना, इंसान जब उसके सामने अचानक से कोई ऐसी चीज़ें आती है वो घबराहट में कुछ भी कर देता है बिना किसी की राय लिए कुछ भी। तो क्या राखी ने सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच करने से पहले आपसे कुछ राय मशवरा लिया था?
राखी ने जब से एफआईआर हुई तब से लेके सुप्रीम कोर्ट जाने तक मुझसे एडवाइस ली थी। मेरे से एज अ फ्रेंड या एज अ लॉयर जो भी मैं मदद कर सकती थी राखी की, राखी को जो भी गाइडेंस, बीच में राखी को एंटिसिपेटरी बेल कब की होती, लेकिन कुछ प्रोफेशनल लोग ऐसे हैं जो अपने मॉरल एथिक्स को और प्रोफेशनल एथिक्स को फॉलो नहीं करते हैं। आप अपने स्वार्थ के लिए अपने क्लाइंट का नुकसान करते हो, तो कुछ चीज़ें उसके साथ ऐसी हुई, अगर वो चीज़ें उसके साथ नहीं होती तो आज राखी को सुप्रीम कोर्ट तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन उसके साथ बहुत धोखा हुआ है, वो मैं अभी बोल नहीं सकती हूँ। लेकिन कुछ चीज़ें एज अ लॉयर जो हमें करनी होती, अगर राखी या कोई भी इंसान जो लॉयर नहीं है, जिसे लीगल नॉलेज नहीं है, अगर एज अ लॉयर मैं उसको बोलूँगी कि ये करो ये करो, तो वो तो वही करेगी। अपना फ़र्ज़ बनता है एज अ लॉयर अपने क्लाइंट को सही सलाह देना और उसको सही चीज़ों को ले जाना। आप अपने क्लाइंट के साथ गलत नहीं कर सकते हो। कुछ चीज़ें उसके साथ हुई है पहले, क्योंकि बीच में मैं नहीं थी उसके साथ मेरी पर्सनल रीजंस की वजह से, तो मैं उसने सारी चीज़ें अपने हिसाब से की थी, बट जो भी हुआ उसके साथ धोखा हुआ है और जो भी पास्ट में आदिल द्वारा या किसी के भी द्वारा जो भी चीज़ें उसके साथ गलत हुई है, उसको नुकसान पहुंचाया गया है, उसको डिफेम किया गया है, उसके साथ जो भी है उसका हम लीगली जवाब देंगे। लीगल प्रोसीडिंग्स है। मेरे हिसाब से मैं आदिल को एक जवाब देना चाहती हूँ आपके चैनल के थ्रू। राखी अरेस्ट होने की आप चिंता मत करो, वो कोर्ट देखेगी। आप अपने बचाव की चिंता करो कि मुझे कैसे बचना है, क्योंकि आपने भी बहुत सारी चीज़ें कायदे के बाहर जाके की है, तो आप ढिंडोरा बजा नहीं सकते हो, आप ढिंडोरा पीट नहीं सकते हो। पहले अपना बचाव करो और फिर दूसरों पे उंगली उठाओ। आप जो कर रहे हो पब्लिसिटी करने के लिए कर रहे हो, या आपको लग रहा है कि राखी की बेल रिजेक्ट हो गई है, राखी ने कोई हीनस क्राइम नहीं किया है। और वो वीडियो वायरल कैसे हुई है, क्यों हुई है, हमें सब पता है। हमने वो पुलिस कंप्लेंट आज नहीं की है, हमने चार पाँच महीने पहले की है। आप जो एलिगेशन लगा रहे हो ना कि वो वीडियो राखी ने वायरल की, वो हम कोर्ट में बताएंगे। जो चीज़ें पहले बेल एप्लीकेशन में डिंडोशी कोर्ट में जो रखी जानी चाहिए थी उसको दबाया गया और उल्टा राखी को ही कटघरे में खड़ा कर दिया। तो मैंने कहा ना, कुछ चीज़ें लीगली भी रॉन्ग डिसीजंस हुए हैं, वरना आज राखी सुप्रीम कोर्ट नहीं गई होती, आदिल को जाना पड़ता।
सो, अब अगर आपकी राखी से बात हुई होगी अगर आजकल मतलब इंडिया आने के बाद से, तो कैसी है अभी उनकी मतलब मेंटल हेल्थ कैसा है उनका? क्या वो इतने सारे नोटिस आने के बाद घबरा गई थी? क्या सिचुएशन था उनका?
राखी तो मस्त है, आपको भी पता है, और वो वैसी ही है। उसको पता है कि जब हमें कंप्लायंस करना है कोर्ट की डायरेक्शंस का, हमें कायदे से चलना है, तो वो घबरा नहीं रही। उसको पता है कि मुझे क्या करना है। दिल्ली के लॉयर्स भी है उसको सपोर्ट कर रहे हैं, उसकी लीगल टीम दिल्ली की अलग है, मैं उसको अलग, because मैं राखी की फ्रेंड भी हूँ, मतलब वो अ, अलग बॉन्डिंग है हमारी। बट उसको लीगली जो भी जितना प्रोटेक्शन करना चाहिए था वो हम कर रहे हैं। और राखी कोर्ट में जाएगी, जो भी कोर्ट के डायरेक्शंस है उसको फॉलो करेगी और वक्त आने पे आपको सारी चीज़ें पता भी चलेगी। लेकिन आदिल को मैं ये जवाब दूंगी कि खुशी मनाना बंद करो, क्योंकि आपने भी बहुत सारी चीज़ें जो लीगली नहीं करनी चाहिए थी आपने की है, तो आप अपना बचाव करने की तैयारी करो, ना कि राखी को जेल भेजने। राखी को जेल भेजना नहीं भेजना वो कोर्ट डिसाइड करेगा, he is no one to decide. और आप लोग उसको पब्लिश करते हो, उसके लिए वो ज़्यादा थोड़ा अपने आप को लॉयर समझने लगा है सुप्रीम कोर्ट का। एक्चुअल की चीज़ें मैं ये बताना चाहूँगी कि एक्चुअल चीज़ें जब बाहर निकलेगी ना तो बहुत सारे लोग जेल जाएंगे। वीडियो कैसे वायरल हुआ, कैसे हुआ, देखो कोई भी तो इतना बेवकूफ़ नहीं है ना। IT हमारा साइबर क्राइम जो है, साइबर क्राइम सेल है, मुंबई पुलिस तो बेवकूफ़ नहीं है ना।
वो अगर जिस वक्त हम, क्योंकि राखी दुबई में थी इसलिए हम लोग कुछ नहीं कर पा रहे थे, लेकिन जब अब चीज़ों की तहकीकात होगी, इन्वेस्टिगेशन होगा, तो साइबर क्राइम और आईटी चीज़ें ऐसी होती है ना कि आप जड़ तक पहुंच जाओगे, और हम पहुंचेंगे और बहुत जल्दी पता चलेगा वो वीडियो वायरल किसने और क्यों की थी।
Thank you so much Falguni ji, आप मिले और आपने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की। Thank you so much.